हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Jadav the forest man of India chapter 2 English class 8। Okay, तो आइए स्टार्ट करते हैं इस लेसन को। सो, यहाँ पे दिया गया है it was the scorching summer of 1978, यानी 1978 में काफ़ी गर्मियों का सीजन था। स्कॉचिंग मीन्स होता है हॉट, ठीक है, यानी काफ़ी गर्मियों का समय था 1978 में। वेन जादव पेंग, जब जादव पेंग जो था a missing tribal teenage boy, जो जादव पेंग था बेसिकली एक 15 से 16 साल का वो एक लड़का था, ठीक है। Return to his birth place at Aruna Sapori, वो कहाँ पर रिटर्न हो रहा था? वह अपने बर्थ प्लेस को रिटर्न हो रहा था और उसके बर्थ प्लेस का नाम था Aruna Sapori. Okay, so a river island on the Brahmaputra, यानी जो अरुणा सपोरी उसके गांव का नाम है, ठीक है, जहां पर उसका जन्म हुआ था, बेसिकली उसी के जस्ट पास एक नदी था, ठीक है, नदी आइलैंड था जिसका नाम था Brahmaputra. Okay, he has just completed his class 10, ठीक है, वह अभी जो पेंग था बेसिकली अभी वो अपना हाई स्कूल ही कंप्लीट किया था। So and he was about to look strangely back into a different phase of his life, ठीक है, और वो एक अलग दुनिया में या उसके जो लाइफ था, ठीक है, वो चेंज होने ला-, होने वाला था, ठीक है। But no one could have predicted how, लेकिन कोई भी इसको नहीं बता पा रहा था कि या कोई भी इसको प्रेडिक्ट नहीं किया था या भविष्यवाणी नहीं किया था कि जो जादव पेंग के लाइफ में क्या होने वाला है, ठीक है। इसके बाद से क्या होता है, more than a hundred snakes curved, looped and twisted lifelessly on the deserted sandbar, ठीक है। इसके बाद से क्या होता है, वह ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे एक दिन वो जादव जाते हैं, जादव पेंग जाता है, ठीक है, और वहां पर देखता है कि 100 से ज़्यादा जो सांप हैं उसके किनारे पे मर के पड़े हुए हैं, ठीक है। The snake had been washed up to the sandbar by floods and had died without a tree cover, ठीक है। वो जो सांप थे बेसिकली किस कारण मर, मर गए थे, क्योंकि उस नदी में बाढ़ आ गई थी और उस नदी में बाढ़ आने के कारण, ठीक है, जितने भी सांप थे वो उस बाढ़ से दह कर किनारे पर चले आए थे और उस बाढ़, बाढ़ पर जब आया था उस नदी के किनारे क्या थी, काफ़ी सैंडबार थे। सैंडबार मीन्स होता है रेत या बालू, ठीक है, वहाँ पर रेत काफ़ी थी और काफ़ी हॉट रेत थी और जब वो सांप जो दह कर मतलब, आ, किनारे आ गए थे तो वो लोग भागने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन क्या था, वो लोग नहीं भाग पाए और सारे के सारे मर गए। अगर वहाँ पर कोई ट्री होती या पेड़ होता तो उसके छांव से वो बच सकते थे, लेकिन वहाँ पर कोई भी पेड़ पौधे नहीं थे, इसी कारण वो सब मारे गए, ठीक है। इसके बाद से क्या होता है, the boy hearts broke distress, okay. इसके बाद ये सारी चीज़ें देखते ही जादव पेंग का दिल टूट जाता है, ठीक है, डिस्ट्रेस एंड सीकिंग काउंसिल्स, ठीक है। अब वो काफ़ी चिंतित हो जाता है और इसके बारे में सोल्यूशन ढूंढता है कि आखिर में जो सांप मर गए हैं हम किस तरह से इनको बचा सकते थे या हम ऐसा हम लोग काम करें कि जो भविष्य में आने वाले में इस तरह का हादसा ना हो एनिमल के साथ, ठीक है। He met the village of the Deori community nearby, ठीक है। एक उसके गांव में एक कम्युनिटी थी, ठीक है, जो मेन लोग सरपंच वगैरह रहते हैं, ठीक है। उससे क्या होता है, जादव पेंग जाता है और मिलता है, ठीक है। Then they exhorted him to grow trees to save the reptiles. और वे सब क्या करते हैं, जादव पेंग को सलाह देते हैं कि तुम क्या करो, कुछ पेड़ पौधे लगाओ वहां पर ताकि वो बड़े होकर पेड़ बन जाए और उसकी छाया में ढेर सारे एनिमल्स बच सकें। For where there are trees, किसके लिए, ट्रीज के लिए, ठीक है। वहां पर अगर ट्री लगाया जाए तो हम लोग क्या कर सकते हैं, ढेर सारे एनिमल्स को बचा सकते हैं, ताकि जिस तरह से हादसा हुआ है, मतलब, अ, सौ से ज़्यादा सांप मारे गए हैं, तो आने वाले समय में ऐसा ना हो, ठीक है। So there are birds and where these are the birds there will be the birds, eggs and feeding food, uh, food for snakes and their ilk, ठीक है। वहाँ पर अगर छाँव होंगे तो क्या आएंगे, चिड़िया आएंगे, ठीक है। अगर चिड़िया आएंगी तो अपने, अ, अंडे देंगे, अंडे देंगे तो उसमें से भी चिड़िया निकलेंगे, ठीक है। और जो चिड़िया के अंडे हैं वो सांप अगर आएंगे तो सांप भी चिड़िया के अंडे को खाएंगे ताकि वो उससे जिंदा रह सके और एक दूसरे पर डिपेंड रह सके, ठीक है। Along with their native wisdom, the villagers offered the boy 50 seeds and 25 bamboos plants, ठीक है। इसके बाद से गांव वालों ने क्या किया, जादव पेंग के 50 बीज दिए, मतलब पौधे के बीज दिए और 50 बम्बू शूट्स, बम्बू शूट्स या बम्बू प्लांट्स क्या होते हैं, एक बांस होता है, ठीक है, यानी बम्बू का एक पौधे देते हैं, पचास, पच्चीस पौधे देते हैं और 50 सीड्स देते हैं, ठीक है। सो जस्ट 15 और 16, जो पेंग था अभी उसका उम्र था लगभग 15 से 16 साल का था, ठीक है। Set out all alone in April 1979 to plant life on the tough terrains of the in eroded island covered with the sand and silt, ठीक है। और इसके बाद से वो 15-16 साल का लड़का रहता है, अब वो अकेले ही निकल जाता है, ठीक है, वहां पर ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे, और वहां पर प्लांटिंग करना शुरू कर देता है, ठीक है, उस गर्मियों के सीजन में। Then after he sow the seeds and shoots, वो क्या करता है, जितने भी बीज होते हैं उसको जमीन में क्या करता है, बो देता है, और प्लांट जितने छोटे छोटे प्लांट रहते हैं उसको भी वो करता है ग्रो होने के लिए जमीन में गाड़ देता है, ठीक है। इसके बाद से क्या होता है, 36 ईयर लेटर, इसके बाद 36 साल बाद क्या होता है, he has a reaped a forest, यानी 36 पा-, साल बाद जब जादव पेंग देखता है तो जितने भी बीज या पौधे लगाए हुए रहते थे, लगाए हुए थे, वो क्या हो गया था, एक बड़ा सा फॉरेस्ट यानी जंगल बन चुका था। Like all truly great people, Payeng now in his mind fifties held as the forest man of India, ठीक है। इसके बाद से वहां के जो लोग थे उस जिसने यानी पेंग को फॉरेस्ट मैन ऑफ इंडिया के नाम से उसे बुलाने लगे, प्लांटर ऑफ ए जंगल और प्लांटर ऑफ ए जंगल के नाम से भी बुलाने लगे उसको, ठीक है। Is a innocent of his feat, I never thought that my small initiative would make such a difference one day. इसके बाद से जादव पेंग अपने आप से कहता है कि मैं कभी भी नहीं सोचा था कि मैं इतने छोटे से काम करूंगा और इतना बड़ा डिफरेंस क्रिएट करेगा आगे चल के।
ही सेस, वो कहा, आफ्टर ऑल, इसके बाद पेंग स्टार्टेड, स्टार्टेड, ठीक है, small and poor, his father Lakhiram and mother Apuli Payeng sold milk for a meagre living in order to feed their many childrens, ठीक है। लेकिन जो जादव पेंग था बेसिकली वो काफ़ी गरीब घर से आता था। जो उसके माता पिता होते थे वो क्या करते थे, दूध बेचकर अपना बसर गुजर करते थे। इसके बाद से क्या हुआ, द 1965 deluge racked Aruna Sapori and forced Payeng family among others to move 12 kilometre away to the Majuli on the other sides of the river, ठीक है। इसके बाद से क्या हुआ, 1965 में क्या हुआ, काफ़ी बड़ी बाढ़ आई और उसके चलते अरुणा सपोरी में काफ़ी बड़ा तबाही आ गया और जो ज-, जादव पेंग के माता पिता थे उनको 12 किलोमीटर वहाँ से अपने गांव छोड़कर दूर भागना पड़ा, कहीं ऊंचाइयों पर भागना पड़ा, ठीक है, जिसका नाम था मजुली, ठीक है, अदर साइड ऑफ रिवर, यानी रिवर के उस साइड उनको भागना पड़ा क्योंकि वहाँ पर काफ़ी बड़ी बाढ़ आ चुकी थी। But that was not only parting, लेकिन वो सिर्फ एक ही ऐसा चीज़ नहीं था कि वो जब मतलब ज़्यादा और उसकी फैमिली पार्टिंग मीन्स अलग हुए, ठीक है। So before relocating acute poverty compelled his parents to leave their third born, ठीक है, 5 year old Jadav in their care of Anil Borthakur, ठीक है। लेकिन और जो जादव, अ, पेंग के क्या थे, 3 भाई थे, तो 2 भाई क्या हो गए, अपने माता पिता के साथ रहने लगे और जो जादव पेंग था उसको एक, अ, अनिल बोर्थ, अ, बोरठाकुर के नाम से जो एक लोग थे उनके पास रहने के लिए उसको छोड़ दिया गया, ठीक है। A court master at the district court in Jorhat, और जो कि जोरहट में एक कोर्ट मास्टर थे, उनके पास क्या करते हैं, उनके पास क्या करते हैं, अ, जादव के मम्मी पापा क्या करते हैं, जादव को उनके पास छोड़ देते हैं। लुक्ड आफ्टर हिज स्कूलिंग, और वो जो थे जादव के पढ़ाई लिखाई सब कुछ देखते थे, जितना भी खर्चा होता था जादव पेंग का वो लोग उठाते थे, ठीक है। आफ्टर क्लास 10, यानी जब जादव, अ, हाई स्कूल, अ, कंप्लीट कर लिया, so Payeng gave up school to look after the livestock left by the his deceased parents, ठीक है। इसके बाद से वो हाई स्कूल पढ़ने के बाद जादव पेंग क्या करता है, अपनी पढ़ाई को छोड़ देता है। He still has a hundred cow and buffalo and make his living from selling milk, ठीक है। अभी उनके पास क्या था, 100, जादव पेंग के माता पिता के पास क्या था, 100 से ज़्यादा, अ, गाय थी, भैंस थी, जिससे वो लोग दूध क्या करते थे, निकालते थे और उसको बेचते थे और उसी से उसका गुजारा बसर चलता था। But he is no ordinary cattle owner, लेकिन वो एक तरह से जो, अ, जादव पेंग था एक ऑनर नहीं था कैटल, अ, कैटल का, ठीक है। So he can lay claim to thirteen, uh, thirteen hundred sixty acre of a dense defiant forest. वो सिर्फ क्या कह सकता था, वो अपने लाइफ में एक ही चीज़ किया था, वो क्या किया था, 1360 एकड़ में एक घना जंगल को लगाया था।
इसके बाद से in the fertile period April and June, fertile period मतलब जब बारिश होती है, लाइक जब हम किसी भी समय में क्या करते हैं, अप्रैल और, आ, जून के समय में काफ़ी बारिश होती है और इसके चलते हम अगर हम कोई पौधे को ज़मीन में बोते हैं या इसको उगाते हैं तो वो काफ़ी आसानी से लग जाता है, ठीक है। So he planted the forest the rattles of the species like names from the intimate family tree, bamboos, बेहाता, teak, gambhari, custard apple, ठीक है, custard apple, star fruit, gulmohar, devil's tree, tamarinds, mulberry, mangoes, jackfruit, plum, peach, banyans, elephant grass and medicinal plants, ठीक है। ये क्या बता रहा है, जो जादव पेंग मतलब प्लांट कर रहा था, ठीक है, या प्लांट किया था जिन सारे पौधों को, तो कितने पौधों को प्लांट किया था, इतने सारे पौधों को प्लांट किया था। लाइक आप देख सकते हैं यहाँ पर, अ, यहाँ पर ढेर सारे कम से कम बीस, अ, twenty two twenty five varieties है, मतलब इतने प्रकार के उसने पौधे लगाए हुए थे, ठीक है। And so on. The rest of the year they collected seeds and saplings. और कई साल तक उसने क्या किया, जादव ने बीज को इकट्ठा किया, यानी पेड़ पौधे के बीज को इकट्ठा किया। Within span of 5 years, यानी 5 साल के जर्नी में 1 kilometre stretch of land got covered with the dense for vegetation dominated by the trees, ठीक है। 5 साल में क्या हुआ, इसी तरह से जादव अपना, आ, पौधे लगाने की जर्नी चालू करता रहा, मतलब वो जारी रखा। और उसके दौरान क्या हुआ, लगभग, आ, 1 किलोमीटर तक उसका जो जंगल था वो पूरी तरह से फैल चुका था, पूरी घना जंगल बन चुका था। Local inhabitants nickname him Molai, ठीक है, यानी जहाँ पे वो रहता था जादव पेंग, उसको मोलई के नाम से लोग वहाँ पे बुलाते थे। मोलई का मतलब होता है फॉरेस्ट, यानी जंगल होता है, ठीक है। देन आफ्टर क्या हुआ, and dubbed his woodland the Molai forest at the age of 39, ठीक है, उसको नाम दिया गया मोलई जब जादव पेंग जो थे 39 साल के थे, ठीक है। Payeng moved with his family to the Iklong Mising गांव सीधा कोलीमुख जोरहट इन 2011। जो, अ, जादव पेंग थे बेसिकली अपने फैमिली के पास चले गए, ठीक है, इकलॉन्ग में, अ, जहाँ पर कोलीमुख में था 2011 में, ठीक है। इसके बाद से क्या होता है उनके लाइफ में, this mean that now his days break even before dawn at 3 A M and localize steep steepiches begins. He cycles an hour and Kartik Sapori, ठीक है, then his rows is bought about 5 kilometres, ठीक है। वो क्या करते रहे, इसका मतलब जो उनका दिन था काफ़ी हार्ड होने लगा, मतलब वो काफ़ी हार्ड वर्क करते थे घर पे पहुंचकर, और वो क्या करते थे, कई किलोमीटर तक वो साइकिल चलाते थे। साइकिल चलाते हुए एक नदी के किनारे पहुंचते थे और नदी के किनारे पहुंचते थे, वहाँ पर उनको बोट लेना पड़ता था। उस बोट पर, एक नाव पर क्या करते थे, वे अपने साइकिल को रखते थे और उस पार जाते थे और इसके बाद से वो जंगल पहुंचते थे, ठीक है। Then cycle second half an hour across the grassy meadows to reach his cow shed to clean out the dung, milk and the cattles. कहाँ पर पहुँचते थे, जहाँ पर उनकी, अ, ढेर सारे गाय रहती थी, भैंस रहती थी, वो काफ़ी दूर यात्रा करने के बाद वहाँ पर पहुँचते थे। And spread cattles manure to fertilize the fields. इसके बाद से क्या करते थे, जितने भी गोबर होते थे, फर्टिलाइज होते थे, खाद होते थे, ठीक है, जो जादव पेंग थे वो क्या करते थे, खेत में पूरी तरह से स्प्रेड कर देते थे, मतलब पूरी तरह से फैला देते थे ताकि उनके जो पौधे हैं काफ़ी अच्छे से ग्रो करें, ठीक है। So milk dispatch for sale, और जो गाय से दूध निकलती थी वो मिल्क को क्या करते थे, डिस्पैच करते थे, मतलब पैक करते थे, ठीक है। पैक करके क्या करते थे, a sale, pack for sale, वो बेचने के लिए पैक करते थे। A quick breakfast behind at nine A M, और वो लगभग नौ बजे अपना ब्रेकफास्ट करते थे Payeng. And he is ready to walk into the his jungles, ठीक है। इसके बाद से वो रेडी हो जाते थे जंगल को वॉक करने के लिए। So the forest that Payeng grew now house five royal Bengal tiger, ठीक है, यानी जो जादव पेंग ने जिस जंगल को बनाया, तो आइए जानते हैं इसमें कौन-कौन से जानवर आ चुके हैं अब, ठीक है, क्यों कौन-कौन से जानवर रहते थे जानते हैं। फाइव रॉयल बंगाल टाइगर रहते थे उसमें, ठीक है। ओवर हंड्रेड ईयर, मतलब सौ से ज़्यादा हिरन अब उस जंगल में रहने लगे जिस जंगल को जादव पेंग ने लगाया था या बनाया था, ठीक है। Wild boar, more than hundred vultures रहने लगे, ठीक है। सेवरल स्पेसीज ऑफ बर्ड, यानी कई तरह के प्रजातियां रहने लगी चिड़ियों की, ठीक है। इंक्लूडिंग द पेलिकन्स, ठीक है, थ्री और four greater one horns rhinoceros, beside of course the snakes who were the genesis of the extraordinary story, ठीक है। यानी सबसे लास्ट में क्या होता है, वहाँ पे सांप भी रहने लगते हैं, ठीक है। ढेर सारे एनिमल्स, डियर, एलिफेंट, ठीक है, चिड़िया, ठीक है, ढेर सारे, अ, मतलब प्रजातियां वहाँ पे उस जंगल में आकर अब रहने लगी, ठीक है। A herd of one hundred fifteen elephant visit regularly for the three to four month, ठीक है, यानी तीन से चार मंथ में जो जादव ने उस जंगल को लगाया था उसमें एक सौ पंद्रह से ज़्यादा हाथी भी आती थी वहाँ पर, ठीक है। इन थर्टी फाइव ईयर्स, यानी पूरे पैंतीस साल में the royal Bengal tiger have fasted, fasted on, on eighty five of my cows and ninety five buffaloes and ten pigs, ठीक है। जादव पेंग कह रहा है कि मेरे पैंतीस साल कैरियर में लगभग पचासी मेरे जो, अ, काउ यानी गाय थे उसने बंगाल टाइगर ने खा लिया, ठीक है, और पंचानवे बफेलोज को खा लिया और लगभग दस पिग्स यानी सुअर को भी खा लिया, ठीक है, अपने भोजन के तौर पर। So Payeng says matter of faculty, अ, मतलब वो पेंग जो है वो कहता है कि ये तो क्या है, मैटर ऑफ फैकल्टी है, बेसिकली ये तो एक दूसरे पर डिपेंड रहते हैं, ठीक है, खाने के लिए ही, ठीक है। Then adds jokingly that the tigers do not know farming. इसके बाद से जोकिंग, अ, जोक करके, अ, मजाक करके ऐसे बोलता है कि जो, अ, टाइगर है वो फार्मिंग नहीं कर सकते हैं, तो हालांकि जाहिर सी बात है कि वे सब क्या करेंगे, कैटल को या जानवर को खाएंगे, ठीक है।
You see, surrounded by his uh, beloved trees, Payeng may well have remained in their shadows had it not been for Jitu Kalita, a local wildlife photographer. ठीक है, जीतू कलिता कौन है? एक फोटोग्राफर रहता है, उसी के पास रहते हैं, ठीक है, पेंग के पास ही हमेशा वो रहता है। इसका मतलब है जहाँ पर पेंग रहता था वहाँ पर ढेर सारे पेड़ पौधे हमेशा रहते थे और उसके छाँव में वो रहता था, ठीक है, और उसके साथ एक जीतू कलिता नामक एक वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर भी रहता था, ठीक है। So who published an article on him in a vernacular daily in 2010, ठीक है, 2010 में लगभग वो डेली क्या करता था, जादव पेंग के ऊपर एक, अम, आर्टिकल जो था वह पेपर में छापता रहता था। टुडे जीतू, अ, इसी, अ, इसीदा, uh, Jitu and Jadav's friends, uh, mentor, the local administrator, however, we are not, uh, forthcoming. It's a huge forest and cannot be protected by the handful of staff. इसके बाद से जीतू के, अ, जो जादव का पेंग था जीतू, ठीक है, वो सब कहते थे कि इतने बड़े जंगल को संभालने के लिए हम लोग कुछ स्टाफ रखे इसको नहीं संभाल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद से वो कहते हैं कि हमें शायद कुछ लोगों को और हायर करना चाहिए इस जंगल को देखभाल करने के लिए। Payeng believe that law enforcement alone can not help protect vulnerable species, ठीक है। पेंग कहते हैं कि अगर बिना गवर्नमेंट के, ठीक है, हम लोग क्या कर सकते हैं, ढेर सारे एनिमल्स को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते या ढेर सारे पेड़ पौधे को प्रोटेक्ट नहीं कर, कर सकते। हमें क्या चाहिए, गवर्नमेंट की हेल्प चाहिए, ठीक है। His suggests advice to form community reserves and organize awareness camp to the guard against the poachers, ठीक है। वे कहते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, हमें एडवाइस लेना चाहिए और हमें कम्युनिटी, एक, एक कम्युनिटी बनानी चाहिए, एक हमें क्या ग्रुप बनाना चाहिए जिससे कि हम लोग लोगों के बीच में अवेयरनेस फैला सके कि हमें पेड़ पौधे या जानवर को ना ही काटना चाहिए ना ही मारना चाहिए, ठीक है। एंड कंजर्व वाइल्ड लाइफ, और हमें क्या करना चाहिए, बचाना चाहिए वाइल्ड लाइफ को, ठीक है। पोचर्स मीन्स होते हैं जो, अ, बिना आदेश के किसी दूसरे जानवर को जान से मारते हैं, उसको बोलते हैं पोचर्स, ठीक है। और कंजर्व वाइल्ड लाइफ मतलब जो जंगली जानवर है उनको बचाया जा सके। Soon the world began to take notice, और जब इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, कैंपेनिंग करेंगे, तो जादव पेंग कहते हैं कि जो वर्ल्ड है, पूरी दुनिया है, एक तरह से हमको सपोर्ट करना धीरे धीरे शुरू कर देगी। For this remarkable also undertaking the Jawaharlal Nehru University invited Payeng on Earth Day, ठीक है। और इसी के चलते जादव पेंग को कहाँ बुलाया गया, एक यूनिवर्सिटी में बुलाया गया, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में बुलाया गया, ठीक है, अर्थ डे पे। And honoured him with the title of the forest man of India in 2012। और 2012 में क्या हुआ, वे जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी गए जादव पेंग और उनको सम्मानित किया गया। किस नाम से सम्मानित किया गया, फॉरेस्ट मैन ऑफ इंडिया के नाम से उनको सम्मानित किया गया 2012 में, ठीक है। सो लेटर दैट ईयर, यानी उस साल के बाद, then president APJ Abdul Kalam felicitated with him the cash award in the Mumbai, ठीक है। इसके बाद से कुछ साल बाद जो एपीजे अब्दुल कलाम थे, ठीक है, प्रेसिडेंट एपीजे अब्दुल कलाम थे, उनके हाथों उनको कुछ अवार्ड दिया गया, ठीक है, मतलब मनी के रूप में कुछ अवार्ड दिया गया। The same year he was among the 900 expert who gathered at the seventh global conference of, ठीक है। इसके बाद से उसी साल 9 से ज़्यादा एक्सपर्ट जो थे, जो कि पौधे वगैरह पे रिसर्च करते हैं, उनके बीच में जादव पायेंग गए थे, ठीक है। देन आफ्टर क्या होता है, the international forum of sustainable development at Evian in the France, France में गए थे जादव पायेंग, ठीक है। किस मौके पे गए थे, international forum of sustainable development at Evian in the France, यानी एक तरह से क्या था, एक तरह से एक कम्युनिटी थी, ठीक है, वहां पे गए थे। Sanctuary Asia bestowed on him the wild life service award in 2050, wild life service award उनको 2015 में दिया गया जादव पायेंग को, ठीक है। और ही रिसीव द पद्मश्री, यानी जादव पायेंग को पद्मश्री भी मिला है, ठीक है। However prize matter little this man to whom a whole crowded forest stand up in ovation, ठीक है। यानी जो जादव पायेंग थे उनको काफ़ी अच्छा फील हो रहा था, उनको ऐसा प्रतीत हो रहा था कि सारे जितने भी पेड़ पौधे मैंने लगाए हैं वो क्या कर रहे हैं, मेरे लिए वेलकम कर रहे हैं, यानी मेरा स्वागत कर रहे हैं। The Padma Shri is award for encouragement, ठीक है, encouragement, but says but my aim has always been to go, uh, to good for the country, even the president of India has to do something for the earth, otherwise there will be nobody left nothing, ठीक है। इसके बाद से उनको पद्मश्री दिया गया, ठीक है, उनको इंक्रेजमेंट करने के लिए, मतलब कि और ढेर सारे पेड़ पौधे लगाने के लिए। इसके बाद से उन्होंने मैसेज दिया लोगों को कि हमें क्या करना चाहिए, हमें हर एक पर्सन को पौधे, पेड़ पौधे लगाना चाहिए, जिससे कि हमारी जो धरती है पूरी तरह से हरी दिखे और जो वातावरण है वो पूरी तरह, पूरी तरह से स्वच्छ और साफ दिखे, ठीक है। अगर पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो इंसान भी नहीं रहेंगे, ऐसा वो कहते हैं, ठीक है। इसके बाद से क्या होता है, if every childhood is given the responsibility to grow two trees, वो कहते हैं इसके बाद अगर हर एक बच्चे को कम से कम दो पेड़ लगाने के लिए या दो पौधे लगाने के लिए उनको जिम्मेदारी दी जाए, it will surely lead a green India. यानी वो कह रहे हैं कि हालांकि अगर हर एक बच्चा दो पौधे को लगाता है तो वो आने वाले समय में पूरी तरह से ग्रीन इंडिया हो जाएगा, मतलब हर एक तरह पेड़ ही पेड़ नजर आएंगे, ठीक है। पेंग अर्जेस, पेंग ने आ, मतलब क्या किया, लोगों से रिक्वेस्ट किया कि हमें क्या करना चाहिए, कम से कम दो आ, पौधे तो या पेड़ लगाना ही चाहिए, ठीक है। Expectedly he spend all the cash award on more forest, यानी जो भी कैश उनको अवार्ड मिलता था, पैसे मिलते थे, वो ज़्यादातर जंगल पर ही खर्च करते थे, ठीक है। इसके बाद से He has now recruited four, four laborers for the planting as his as another fifty, uh, five hun-, uh, five thousand acre area, ठीक है। इसके बाद से वो चार लेबर को हायर करते हैं उसी पैसे से, और वो क्या करते हैं, पाँच हज़ार एकड़ एरिया में पौधे लगवाना आप शुरू करते हैं, ठीक है। All his working hours Payeng see the world in a green, ठीक है। वह चाहते थे कि मैं क्या करूं, जब तक मैं पेड़ लगाऊं, मतलब जब तक कि पूरी दुनिया, पूरी जो, आ, हमारा इंडिया है हरा भरा ना हो जाए, ठीक है। Come sunset he wends his way back home and bicycle bought bicycle for his eight P M meal, ठीक है। वो क्या करते थे, फिर से ये सारा काम निपटा के, मतलब पेड़ पौधे लगवा कर क्या करते थे, आठ बजे तक फिर से साइकिल चलाते हुए अपने घर, आ, शाम के डिनर पर पहुंचते थे। Tomorrow is the another day and it lies his seeds of money more forest, ठीक है। यानी जो कल होगा वो दूसरा दिन होगा, जो कि जादव फ-, जो जादव पेंग है, ठीक है, पेंग है, वो क्या करेंगे, ढेर सारे पौधे और लगाएंगे, ठीक है। सो हमें इस कहानी से हमें, आ, शिक्षा मिलती है कि जो जादव पेंग है बेसिकली वो काफ़ी ग्रेट, आ, पर्सन है, जिन्होंने जंगल लगाया है और उनको फॉरेस्ट मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने जाना जादव पेंग के बारे में कि उन्होंने अपने लाइफ में पौधे लगाकर कितनी अवार्ड को हासिल किया, पद्मश्री है या प्रेसिडेंट से भी उन्होंने मिला, ठीक है। उन, उन्होंने, आ, ढेर सारे अवार्ड भी, आ, क्या किए, प्राप्त किए, फ्रांस भी गए, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमें, आ, दर्शाता है कि ये रिक्वेस्ट करते हैं हर एक नागरिक से, इंडिया का हर एक नागरिक से, कि हमें क्या करना चाहिए, कम से कम दो पेड़ या पौधे हमें ज़िंदगी में लगाने चाहिए, ठीक है, जिससे कि इससे हमारी जो वातावरण है साफ़ सुथरा रहेगी और हमारे आने वाली जनरेशन इसके लिए काफ़ी, आ, उत्तरदायित्व है या काफ़ी उसके लिए अच्छी होगी, ठीक है। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you so much.